Hello student, welcome back to my channel Commercelady. I am Jayashree Yadav. So बच्चे आज हम क्वेश्चन नंबर टेन करने वाले हैं। So let's start the video. Anurag and Prem were partner sharing profit and loss in two is to one. On thirty first March two thousand twenty their balance sheet was as follow. So ये हमें बैलेंस शीट गिवन है बच्चे, ठीक है। एडिशनल इंफॉर्मेशन हमें यहाँ पे गिवन है। क्या इंफॉर्मेशन गिवन है देखो। The firm was dissolved on the above date. Anurag took over sixty percent of stock at a discount of twenty percent. ठीक है, जो स्टॉक था उसका सिक्सटी परसेंट उसने ले लिया और ट्वेंटी परसेंट उस पर डिस्काउंट मिल रहा है। ठीक है, twenty five of the remaining stock, जो हमारा रिमेनिंग स्टॉक है उसका twenty five of the remaining stock was sold at a profit of forty percent on cost. ये हमारा प्रॉफिट पे सोल्ड हुआ है। Remaining stock was found obsolete and realise nothing. ठीक है, जो रिमेन हमारा बच गया है उससे हमें कुछ भी नहीं मिला। Firm had to pay ninety thousand as compensation to worker. Sundry creditors took over investment in full settlement. Creditors ने इन्वेस्टमेंट ले लिया, ठीक है, पूरी सेटलमेंट, तो इसकी कोई एंट्री हम पास नहीं करेंगे। देन उसके बाद sundry debtors realized at 75% and plant realized at 20% less. Prem agreed to take over the responsibilities to completing dissolution work and he was given furniture as his remuneration. उसे रिस्पॉन्सिबिलिटी uh, लेने के लिए हमने उसको क्या दे दिया भाई, रेम्यूनरेशन के तौर पे हमने उसे फर्नीचर प्रोवाइड कर दिया, लेकिन इसकी कोई एंट्री हम पास नहीं करेंगे। ठीक है, रियलाइजेशन एक्सपेंसेस हमारे टेन थाउजेंड के हो गए हैं। सो हमें ओनली रियलाइजेशन अकाउंट प्रिपेयर करना है। सो, देखो बच्चे कैसे करेंगे हम। सबसे पहले तो हम जो भी हमारी एसेट्स है उसे हम डेबिट साइड में रिकॉर्ड करेंगे एंड लाइबिलिटीज को क्रेडिट साइड में। क्लियर? सो देखो क्वेश्चन नंबर टेन। अब एसेट्स देखो, सन्ड्री डेटर्स, तो टू डेटर्स कितने के हैं, सिक्सटी थाउजेंड। उसके बाद stock one lakh, furniture twenty thousand, plant four lakh और इन्वेस्टमेंट हमारा कितने का है, फोर्टी फाइव थाउजेंड। ठीक है, अब नेक्स्ट इधर क्रेडिट क्रेड सॉरी लाइबिलिटीज हम ट्रांसफ़र करेंगे। सो देखो क्रेडिटर्स हमारे कितने हैं? बाय क्रेडिटर्स कितने के हैं भाई हमारे? सिक्सटी थाउज़ेंड के। क्लियर उसके बाद देखो मिसेस अनुराग लोन कितना है? Eighty thousand Anurag and Prem he partners है। तो उसकी वाइफ का है तो हम यहाँ लिख देंगे। अनुराग लोन कितने का लोन है? एट्टी थाउज़ेंड देन उसके बाद नेक्स्ट देखो हमारा वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व पीछे भी हमारा आया था एडजस्टमेंट में कि कितने का क्लेम है भाई हमारा? नाइन्टी थाउज़ेंड का right so workman compensation reserve कितना यूज़ कर लेंगे हम? नाइन्टी थाउज़ेंड उसके बाद इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व इन्वेस्टमेंट हमें गिवन है क्वेश्चन में सो हम इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व को भी यहाँ पे लिखेंगे बाय इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व कितने का है हमारा? टेन थाउज़ेंड ठीक है? अगर बच्चे यहाँ इन्वेस्टमेंट नहीं दिया होता, हमें एसेट्स में अगर इन्वेस्टमेंट नहीं होता तो हम इसे क्या करते? डिस्ट्रीब्यूट कर लेते between old partners in old ratio clear then next देखो, बस यही चीज़ हमें गिवन है, ठीक है? अब एडजस्टमेंट में देख लेते हैं कि क्या क्या चीज़ें हैं हमारी। देखो, सबसे पहले तो अनुराग ने सिक्सटी परसेंट ऑफ़ स्टॉक ले लिया। So by Anurag capital account तो स्टॉक लिख लेना ब्रैकेट में, ठीक है? कितने का स्टॉक था भाई? वन लाख। वन लाख का सिक्सटी परसेंट हमारा कितना होता है बच्चे? सिक्सटी थाउज़ेंड, ठीक है? अब नेक्स्ट हमें क्या करना है इस पे? ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट बोला है तो सिक्सटी थाउज़ेंड का ट्वेंटी परसेंट आप कैलकुलेट करेंगे तो कितना आ जाएगा ये हमारा ट्वेल्व थाउज़ेंड, ठीक है? अब sixty thousand minus twelve thousand अगर आप करोगे तो क्या आ जाएगा आपका फोर्टी एट थाउज़ेंड। क्लियर यहाँ तक? अब नेक्स्ट देखो twenty five percent of the remaining stock. अब रिमेनिंग हमारा कितना बच गया भाई? वन लाख का सिक्सटी परसेंट सिक्सटी थाउज़ेंड तो यहाँ आ गया। जो रिमेनिंग स्टॉक बच गया, रिमेनिंग कितना बच गया हमारा देखो बाय बैंक अकाउंट Stock, remaining stock 1 lakh में से 60 गया 40,000, ठीक है। अब इसका क्या बोल रहा है ये कि 25% ऑफ the remaining stock, जो हमारा रिमेनिंग स्टॉक है इसका 25%, तो सबसे पहले तो इसका 25% आप कैलकुलेट कर लो, तो कितना आ जाएगा इसका 25% हम करेंगे तो ये आ गया हमारा 10,000, ठीक है। अब इसमें भी क्या बोल रहा है कि 40% ऑन कॉस्ट, मतलब प्रॉफिट में हमने इसको सेल किया है। सो 10,000 इंटू इसका 40% कितना हो गया, 10,000 प्लस 4,000, ठीक है। 10,000 का 40% 4,000 आ गया और 10,000 इसमें ऐड कर देंगे तो कितने आ गया ये हमारा 14,000। क्लियर यहाँ तक सबको, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो, firm had to pay 90,000 as compensation to worker, pay करना है भाई workman compensation reserve, so to bank account bracket में वर्कमैन कंपनसेशन पेड कितने का, 90,000। Clear. Then next creditors took over investment, तो इसकी कोई एंट्री नहीं होगी। Sundry debtors realised at 75, plant realised at, uh, released at 20%। So by bank account debtors कितना है हमारा, 75% बोला है, तो डेटर्स हमारे हैं कितना भाई, 60,000, ठीक है। अब 60,000 का 75% आप कैलकुलेट कर लो बच्चे, तो कितना आ जाएगा ये हमारा 45,000। Then next देखो, and plant release 20% less, so by bank account plant and machinery, so कितना आ जाएगा ये हमारा प्लांट एंड मशीनरी कितना है हमारा 4 लाख, इसका 20% लेस बोला है, सो इसका सबसे पहले तो 20% कैलकुलेट कर लेंगे जो कि आएगा हमारा ये 80,000 का, ठीक है। सो 4 लाख में से 80,000 हमारा गया तो 3,20,000 हमारा बच गया। क्लियर। Then उसके बाद Prem agree to take over responsibility of completing dissolution work, तो इसे भी हम शो नहीं करेंगे क्योंकि उसके बदले में हमने उसे फर्नीचर प्रोवाइड कर दिया। Realisation expenses amounted to 10,000, so to bank account expenses ten thousand ठीक है, अब टोटल कर लो। सो, यहाँ पे आप टोटल करो, ये आ गया हमारा एट लाख फाइव थाउज़ेंड जिसमें से हम ये चीज़ें माइनस करेंगे तो हमारा लॉस आ जाएगा। By loss on realisation transfer कर देंगे हम ए एंड बी में, ठीक है? तो कितने का लॉस आ रहा है हमारा? One lakh thirty five thousand का। तो क्वेश्चन में हमें क्या रेशियो गिवन है बच्चे? Two is to one. So two is to one में मतलब टू बाई थ्री और वन बाई थ्री में आप इसे डिस्ट्रीब्यूट कर लो। तो ये हमारा आ जाएगा ninety thousand and forty five thousand. Clear? I hope बच्चों आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। सो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब। Thank you.